अपने शेहर की लेटिस्ट खबरों के लिए फ्यूज को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं उना जिले के हरौली विधान सभार शेत्र में चुनाव प्रचार के दौरान राज्य सभा में विपक्ष के नेता गुलाम नभी आजाद ने बीजेपी के केंद्र में 100 साल सरकार रहने पर भी जम्मू कश्मीर से धारा 370 नहीं हटा पाने का दावा किया है गुलाम नभी आजाद ने अतंकी अजहर मसूद को बीजेपी सरकार दौरा छोड़े जाने को पुराना मुद्दा बताते हुए अपरोग शुरूप से अपनी ही पार्टी नेताओं के अलोशन कर बैठे उन्होंने मीडिया के इस सवाल पर पिछले पांच सालों में किये गारें को ही मुद्दा बनाया जाने की बात कही यह जपरानी है यह जपरानी चीज़ा है यह मुद्दा नहीं होना चाहिए ये तो भातिय जंता पार्टी क्योंकि पांच साल उन्हें नंब ने कुछ किया नहीं किसानों को भी ठागाया मज़गूर, और यिए नफजवानों भी ठागाया अब लोग पकड़ रहे हैं तो इसलिए कभी वो कश्मीर की बात करते हैं, कभी उदर की बात करते हैं, कभी बंदर की बात करते हैं, कभी चाली साल पहले की बात करते हैं, कभी राजियो गांदु को जाना, मुद्दे हमारे एलेक्शन में होते हैं, बेकारी हटी के नहीं, बेरोजगारी हटी के नहीं, कि उधर इदर के मुदे जिनका कोई एलक्षन से लेना देना नहीं है जिन मिंदे की ये परचार करते हैं उसके बाद दस एलक्षन हो चुके हैं विदान सवाओं के पार्लिमेंट वो मुदे गलत थे या ठेक थे लोगों ने उन पर अपना निर्दे और सरकारे उनको गिराया है वो मुदे आज क्यों उठाते आज आजाद में कॉंग्रेस के सबसे बड़ी पार्टी नहीं बनने पर गटबंदन में सेहमती से पीम चुने जाने की बात कही और हमारा प्रयास है कि हम अपने आप में 273 से सीटे लें और अगर नहीं 273 बनती है तो जितने भी हमारी पार्टी दूसरी पार्टी है गठक दाल है गठक से बाहर भी हम पुरा प्रयास करेंगे कि कंसंसस उनके बन जाए इस दौरान कॉंग्रेस के राष्ट्री स्टार प्रचारक आचारी प्रमोत किस्कम और हिमाचल प्रदेश के नेता विपक्ष मुगेश अग्मी होत्री भी मौजूद रहे उना से न्यूज के लिए अमित शर्माखिल को आपकी याद्रा के दौरान आपकी कार का एंजिन जूजता है गर्मी से, स्लज से और घिसाव से हराए गर्मी को, स्लज को और घिसाव को सुरक्षा की ढाल से सर्वर फ्यूचूरा जी प्लस सिंथेटिक एंजिन ओयल, आपके कार एंजिन की सुरक्षा ढाल, जोदे इंधन में 2% की बचत भी सर्वर फ्यूचूरा जी प्लस, इंडियन ओयल की पेशकश